सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 7 मई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में विश्व एथलेटिक्स दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 7 मई को। तो हर साल 7 मई को वर्ल्ड एथलेटिक्स डे के रूप में मनाया जाता है। तो विश्व भर में फिटनेस के महत्व के बारे में युवाओं में जागरूकता फैलाने और एथलेटिक्स में उनकी भागीदारी को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ये दिन मनाते हैं। अच्छा, वर्ल्ड एथलेटिक्स की बात करें, जिसे पहले इंटरनेशनल अमेच्योर एथलेटिक्स फेडरेशन के नाम से जानते थे, इसकी स्थापना होती है 1912 में, हेडक्वार्टर मोनाको में है और प्रेसिडेंट हैं सेबेस्टियन कोए। आप जानते हो अभी फोर्ब्स ने हाईएस्ट पेड एथलीट 2023 रैंकिंग जारी की, तो सबसे ज्यादा कमाई करने वाले स्पोर्ट्स पर्सन कौन रहे उसमें? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अच्छा, वैसे नेशनल स्पोर्ट्स डे हम कब मनाते हैं भारत में? 29 अगस्त को। और वर्ल्ड स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है दुनिया में 7 मई को। आप जानते हो 2023 में 37 नंबर नेशनल गेम्स कहाँ पे होंगे? गोवा में। 2022 में 36 नंबर के कहाँ हुए थे? गुजरात में। चलो आप बताओ, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का अभी जो पांचवा संस्करण हुआ मध्य प्रदेश में, उसमें टॉप पे कौन रहा? महाराष्ट्र। और अभी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो तीसरा संस्करण होगा वो कहाँ पे होगा? उत्तर प्रदेश में। अगर मैं आपसे पूछूं 2025 में जो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप है उसे कौन होस्ट करेगा? जापान। और 2023 में ये वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ होगी? हंगरी के बुडापेस्ट में। अच्छा, वैसे इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है ना, तो 1 मई को आपको याद है हमने वर्ल्ड लेबर डे, विश्व श्रम दिवस मनाया, 2 मई को विश्व ट्यूना दिवस मनाया और अभी 2 मई को हमने विश्व अस्थमा दिवस भी मनाया जो कि मई के पहले मंगलवार को होता है। 3 मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया। 4 मई को कोयला खनिज दिवस, कोल माइनर्स डे मनाया हमने और अभी 7 मई को ये वर्ल्ड एथलेटिक्स डे मनाया। ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे 2021 के अनुसार भारत का सबसे इनोवेटिव राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा कर्नाटक। तो अभी हमारे विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के जो सचिव हैं डॉक्टर एस चंद्रशेखर, उन्होंने नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे 2021-22 को जारी किया है और इनके अनुसार पूरे भारत में सबसे इनोवेटिव राज्य कर्नाटक है। कर्नाटक राज्य ये विनिर्माण यानी मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ विनिर्माण क्षेत्र और नवाचार, नवाचार मतलब इनोवेशन करने वाली कंपनियों की संख्या भी यहाँ पे सबसे ज्यादा बताई गई है। तो याद रखना, पहले स्थान पे कर्नाटक है, दूसरे पे तेलंगाना है, तीसरे पे तमिलनाडु है। और मैं आपको बता दूं, पिछले साल जो नीति आयोग ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2022 जारी किया था ना, उसमें भी टॉप राज्य कर्नाटक ही था और अभी इस सर्वे में, अभी इस रिपोर्ट में भी कर्नाटक को टॉप पे बताया गया। जबकि पहाड़ी राज्यों में अगर बात करते हैं तो उत्तराखंड टॉप पे बताया गया गया और केंद्र शासित प्रदेशों में, यूनियन टेरिटरीज में दादरा और नगर हवेली और दमन एंड दीव को बताया गया टॉप पे केंद्र शासित प्रदेशों में। अच्छा, पिछले साल जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स आया था, वैश्विक नवाचार सूचकांक, उसमें भारत कौन से स्थान पे था? दुनिया में चालीसवें स्थान पे। आप जानते हो विश्व रचनात्मकता और नवाचार दिवस world creativity and innovation day कब मनाते हैं? 21 अप्रैल को। आप बताओ अभी भारत ने किस देश के साथ विज्ञान और नवाचार पर सहयोग के लिए समझौता किया? तो आंसर होगा ब्रिटेन के साथ। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहां पे हुआ? तो आंसर होगा गोवा में। आपको तो पता ही है 2023 में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्षता ये भारत के पास है। पिछले साल किसके पास थी या पिछले साल कहां पे हुई थी इसकी बैठक? समरकंद उज्बेकिस्तान में। तो याद रखना अभी गोवा में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया। इसमें अध्यक्षता किसने की होगी? ऑब्वियस सी बात है हमारे विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने। इसमें पाकिस्तान, चाइना वगैरह के विदेश मंत्रियों ने भी हिस्सा लिया। अच्छा, पाकिस्तान के विदेश मंत्री का नाम क्या है? बिलावल भुट्टो। भाई एक भुट्टा तो वो जो हम सेक के खा जाते हैं और एक भुट्टे ये है, तो ऐसे आपको याद रह जाएगा। इस बार जब ये बैठक में आए तो इन्होंने ज़्यादा फपड़ फपड़ नहीं किया कि कश्मीर दे दो, दूध दे दो, चाय दे दो, क्योंकि इनको पता है ना यहाँ पे उछल कूद करेंगे तो हम भुट्टे हैं, सेक के खा जाएंगे भारत वाले। अच्छा, पहले हम शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं। देखो आप सभी भी जानते हो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, वैसे इसकी स्थापना एक्चुअल में 1996 में हुई थी, जब इसे शंघाई फाइव के रूप में जानते थे। इसका नाम शंघाई कॉपरेशन हुआ 2001 में। मुख्यालय आपको मिलेगा बीजिंग चाइना में। शंघाई नाम है तो इसका हेडक्वार्टर शंघाई में मत कर देना, बीजिंग में है। भारत और पाकिस्तान इसमें शामिल हुए थे 2017 में। अच्छा, इस बैठक की थीम क्या रही ये भी देख लो, थोड़ा सा हम भूल गए। सिक्योर एससीओ। तो एससीओ की हम बात कर रहे हैं। टोटल मेंबर कंट्रीज इसमें आठ हैं और अभी नवा मेंबर कौन सा बन गया ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अभी नाइन्थ नंबर का मेंबर बन चुका है ईरान, और अभी इसके नए महासचिव बने थे झांग मिंग नाम है उनका। और इससे पहले पारंपरिक चिकित्सा पर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और एक्सपो का आयोजन कहाँ हुआ था? गुवाहाटी में हुआ था। वैसे इस बार आपको याद है जो भारत है वो जी ट्वेंटी की भी अध्यक्षता कर रहा है। कौन से नंबर का है? अठारहवें नंबर का। पिछली बार जी ट्वेंटी को होस्ट किया था इंडोनेशिया ने, तो भारत इस बार होस्ट कर रहा है इसको, जिसकी थीम क्या है? वसुदेव कुटुंबकम, या फिर english में आ जाए तो ऐसे बोलना, one earth one family one future. और इस बार शेरपा बनाए गए हैं अमिताभ कांत को। अच्छा, कोप 27 का आयोजन 2022 में हुआ था, कहाँ पे? मिस्र के शर्म अल शेख में। चलो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ जो मिस्र है यानी कि जो इजिप्ट देश है वो अभी किसका नया मेंबर बना है। और कोप 28 का आयोजन 2023 में होगा, कहाँ पे? यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में secret history of caste in the लेबरेंस ऑफ लो, इस बुक को किसने लिखा है? मनोज मिट्टा ने। तो इस बुक को प्रसिद्ध लेखक मनोज मिट्टा ने लिखा है, जिसे अभी हाल ही में लॉन्च किया गया। बुक का नाम देखा आपने, secret history of caste in the labyrinth of law. ये बुक 1850 के कास्ट डिसेबिलिटी रिमूवल एक्ट पर आधारित है, जिसे अंग्रेजों के द्वारा स्थापित किया गया था। ये बुक स्वतंत्र भारत में जाति को लेकर जारी बहस, जाति विरोधी सक्रियता के कई अनजाने पहलुओं पर प्रकाश डालती है। बाकी शशि शेखर वेम्पाती, अभी इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? Collective spirit, concrete action, Mann ki Baat and its influence on India. Amitav Ghosh ने लिखी है स्मोक एंड एशेज और सलमान रुश्दी ने लिखी है विक्ट्री सिटी। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने डिज्नीलैंड के आधार पर रामालैंड की योजना बनाई है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने डिज्नीलैंड के आधार पर अयोध्या में रामालैंड थीम पार्क की योजना बनाई है। मतलब ये अयोध्या को एक वैश्विक पर्यटन हॉटस्पॉट के रूप में विकसित कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, जिसके लिए ही उत्तर प्रदेश सरकार ये भगवान राम की कहानी सुनने के लिए एक थीम पार्क, जिसका नाम रखेंगे ये रामालैंड, इसको डेवलप कर रहे हैं। मतलब मनोरंजन के साथ साथ सीखना भी, इसी उद्देश्य के साथ यहाँ पे रामायण के पौराणिक कहानियों को प्रदर्शित किया जाएगा, बच्चों को सुनाया जाएगा, बड़ों को सुनाया जाएगा। अच्छा, इसके अलावा उत्तर प्रदेश चित्रकूट जिले को अयोध्या विजन 2047 थीम के तहत सुंदर बनाने के लिए अभी तीस हजार करोड़ रुपए भी खर्च कर रहा है और साथ ही सरयू नदी पर क्रूज चलाने का काम भी चल रहा है। अब यहाँ पे भी क्रूज चलेगी, बोट चलेगी, आप घूम सकते हो बैठ करके। बात उत्तर प्रदेश की है तो ये रहा मैप में यूपी। देखो इसकी कैपिटल लखनऊ है और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे। भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी खोली गई है लखनऊ में ही। ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र बना है लखनऊ में ही। राजनाथ सिंह जो हमारे रक्षा मंत्री हैं उनका निर्वाचन क्षेत्र भी है लखनऊ। बाकी देखो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, इनके ऊपर एक बुक लिखी थी the monk who transformed UP, किसने? शांतनु गुप्ता ने, ये भी ध्यान रखना। गवर्नर आनंदीबेन पटेल है। और उत्तर प्रदेश से कितने राज्य सीमा बनाते हैं? आठ राज्य, एक यूनियन टेरिटरी और एक देश, जैसे कि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड और बिहार। यूनियन टेरिटरी है दिल्ली और देश है नेपाल। यहाँ का राजकीय पक्षी सारस है, पशु है बारहसिंगा जो कि मध्य प्रदेश का भी है, राजकीय वृक्ष अशोक का है, पुष्प है पलाश का और फल है आम का। यहाँ पे आपको नारोरा न्यूक्लियर पावर प्लांट भी मिल जाएगा। और आप तो याद याद रखना कि देश का तिरपनवा और उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व कौन सा बना? रानीपुर टाइगर रिजर्व। और देश का तैंतीसवां और उत्तर प्रदेश का दूसरा एलिफेंट रिजर्व कौन सा बना? तराई एलिफेंट रिजर्व। अभी काशी तमिल संगम का आयोजन ये वाराणसी में हुआ। गंगा पुष्करोलु कुंभ का आयोजन भी वाराणसी में हुआ। वन वर्ल्ड टीबी समिट का आयोजन ये भी वाराणसी में हुआ। शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की पहली कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल बनी वाराणसी।
और रोपवे सेवाओं को सार्वजनिक रूप से उपयोग करने वाला पहला शहर भी बना है वाराणसी। वैसे हर घर में आरओ का पानी पहुंचाने वाला उत्तर प्रदेश का पहला गांव कौन सा है? भरतौल। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। चलिए अब फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व हाथ स्वच्छता दिवस वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे कब मनाया गया? पांच मई को मनाया। हर साल विश्व हाथ स्वच्छता दिवस ये पांच मई को मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट डे याद रखना, पिछले साल किसी एग्जाम में पूछा भी गया था ये। और इस दिन को मनाने का उद्देश्य क्या है? संक्रमण के प्रसार को रोकना और अच्छे स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में हाथ की स्वच्छता के महत्व को बढ़ावा देना। इस बार की थीम क्या है? एक साथ कार्रवाई में तेजी लाएं, जीवन बचाओ, अपने हाथ साफ करो। वैसे पांच मई को ज्ञानी जैल सिंह जी की भी जयंती होती है, जो कि भारत के सातवें नंबर के राष्ट्रपति थे और राष्ट्रपति के रूप में शपथ लेने वाले वो एकमात्र सिख राजनेता थे। 1982 से 1987 तक राष्ट्रपति रहे थे वो। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में चक्रवात जिसका नाम है मोचा, इसका नाम किस देश के द्वारा सुझाया गया? तो आंसर होगा यमन। तो अभी भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि इंडिया मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बंगाल की दक्षिण पूर्व खाड़ी और आसपास के क्षेत्रों में वर्ष 2023 के पहले चक्रवाती तूफान मोचा का पूर्वानुमान लगाया है, जो कि 7 मई से 9 मई के बीच में पूर्वी तट पर दस्तक दे सकता है। मेन तो आप सोच रहे होंगे ये नाम किसने रखा, तो मैंने आपको बताया इस तूफान का नाम यमन के शहर मोचा के नाम पे सुझाया गया है, यमन ने रखा है। और ये 2023 का पहला चक्रवात है, तो ध्यान रखना चक्रवात का नाम, नाम किसने रखा, ये दोनों पॉइंट्स। वैसे इंडिया मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट की बात कर ले पहले, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की, जिसकी स्थापना होती है 1844 में, हेडक्वार्टर पुणे महाराष्ट्र में है और इसके डायरेक्टर जनरल हैं मृत्युंजय महापात्रा। आप जानते हो Mrutyunjay Mohapatra cyclone man of India कहा जाता है इनको। अच्छा, तोकाते की बात करें या अम्फान की बात करें या असनी की बात करें, इनके नाम किस किस ने रखे थे? देखो, तोकाते का नाम रखा था म्यांमार ने, अम्फान का नाम रखा था थाईलैंड ने और असनी तूफान का नाम रखा था श्रीलंका ने। एक बॉम्ब साइक्लोन भी आया था अभी, बॉम्ब साइक्लोन ये अमेरिका में आया था। वैसे अलग अलग देशों में चक्रवात को अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। कुछ दो तीन आप ध्यान रख लो, जैसे कि विली विली कहाँ पे कहा जाता है इसको, तो ऑस्ट्रेलिया में कहा जाता है। अमेरिका में हरिकेन कहते हैं, तो चाइना वगैरह में टाइफून कहते हैं। चलो एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, ये आपके लिए होमवर्क प्रश्न समझो आप इसे। साइक्लोन वन नाम का अभी एक मिलिट्री एक्सरसाइज हमने पहली बार किया था मिस्र के साथ, मैंने बता दिया आपको इजिप्ट के साथ किया था। तो आपका प्रश्न क्या हो गया, कहां पे आयोजन हुआ था इसका, बताओ कमेंट बॉक्स में। हम बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य ने इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। तो जैसा कि नाम से क्लियर है, महिलाओं के लिए ये योजना है। तो अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने महिलाओं के लिए ये इंदिरा गांधी सम्मान निधि योजना को शुरू किया है। क्या है इस योजना में? तो इस योजना में महिलाओं को प्रोत्साहन के रूप में पंद्रह सौ रुपये हर महीने दिए जाएंगे, पर उन महिलाओं की उम्र 18 से लेकर 60 वर्ष के बीच की होनी चाहिए। वैसे आपको याद होगा इसी तरह से मध्य प्रदेश ने अभी लाडली बहना योजना शुरू की थी, जिसमें कहा था महिलाओं को पर मंथ एक हजार रुपये मिलेंगे, लेकिन हिमाचल प्रदेश वाले अमीर लोग लगते हैं, ये पंद्रह सौ रुपये महीना ले रहे हैं, ये पंद्रह सौ रुपये महीना दे रहे हैं। अच्छी बात है। अब हिमाचल प्रदेश चल के देख लेते हैं हम भी फिर। तो ये रहा मैप में हिमाचल प्रदेश। देखो हिमाचल प्रदेश की दो कैपिटल है, शिमला जो कि इसकी समर कैपिटल है, विंटर कैपिटल धर्मशाला है। मुख्यमंत्री है सुखविंदर सिंह सुक्खू। गवर्नर कौन है? कौन है? शिव प्रताप शुक्ल है। हिमाचल प्रदेश में तीन महत्वपूर्ण दर्रे आपको मिलेंगे, यानी कि माउंटेन पास। एक शिपकिला दर्रा है और यहीं से हिमाचल प्रदेश में कौन सी नदी प्रवेश करती है? सतलुज नदी। एक रोहतांग दर्रा है और यहाँ एक सुरंग है जिसे अटल सुरंग कहते हैं, जिसकी लंबाई 9.02 किलोमीटर है। यहीं से व्यास और रावी नदी यहीं से निकलती है। और एक बाडला चला दर्रा है, यहाँ से चंद्र और भागा नदी निकलती है जो आगे मिल जाती है, जिसे जम्मू कश्मीर में चेनाब नदी कहते हैं। कुछ महत्वपूर्ण बांध हैं यहाँ पे, जैसे कि पोंग बांध, ये व्यास नदी पर है, जिसे महाराणा प्रताप सागर बांध भी कहते हैं। पंडोह बांध ये भी व्यास नदी पर है। भाखड़ा नांगल डैम हो गया सतलुज नदी पे। एक चमेरा बांध भी ध्यान रखना रावी नदी पे है। वैसे सतलुज नदी पे थापरा झाकी परियोजना भी है हिमाचल प्रदेश में। और मिनी स्विट्जरलैंड ऑफ इंडिया ये डलहौजी नाम के स्थान को कहते हैं, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। हिमाचल प्रदेश में कुछ नेशनल पार्क हैं, पार्क हैं जैसे कि Great Himalayan National Park, Pin Valley National Park, Inder Kila National Park, Kheerganga National Park और सिंबल बारा नेशनल पार्क। यहाँ का राजकीय पशु हिम तेंदुआ है, स्नो लेपर्ड, जो कि लद्दाख का भी है। राजकीय पक्षी है जुजराना, इसी को बोलते हैं english में वेस्टर्न ट्रोगोपेन। वृक्ष है देवदार का और फूल है गुलाबी बुरांश यानी कि पिंक रोडोडेंड्रॉन। यहीं पे चामुंडा देवी टेम्पल भी है, ध्यान रखना। और यहाँ के कुछ लोक नृत्य हैं जैसे कि नाटी हो गया, डांगी हो गया, छपेली नृत्य भी यहीं का है। अभी आपको याद होगा अज्ञात शवों के लिए डीएनए डेटाबेस बनाकर इतिहास रचा हिमाचल प्रदेश ने। संजीवनी परियोजना भी यहाँ पे शुरू हुई। और हिमाचल प्रदेश की एक पर्वतारोही है जिनका नाम है अंजलि शर्मा। अभी माउंट किलिमंजारो को फतेह किया था, जो कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। इन्होंने हिमाचल प्रदेश की पारंपरिक पोशाक जिसको कहते हैं लुआनचरी, वो पहन के पर्वत फतेह किया था। बड़ी बात है। चलो यूं बताओ, हिमाचल प्रदेश ने किस वर्ष तक पहला ग्रीन प्रदेश बनने का लक्ष्य रखा?
2025 तक। ध्यान रखना, बढ़ते चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में चिथिरई महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। अच्छा, आपको पता है मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर है? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में वैगई नदी के किनारे मदुरै में स्थित है ये। ये मंदिर किस शैली में बना है? द्रविड़ शैली में। तो ये जो चिथिरई महोत्सव है ये मीनाक्षी मंदिर का सबसे बड़ा समारोह है। ये भगवान सुंदरेश्वर, जो कि भगवान शिव जी की बात हो रही है, और देवी मीनाक्षी की बात हो रही है, तो इन दोनों की शादी का पर्व के रूप में इस समारोह को मनाया जाता है, इस महोत्सव को मनाया जाता है। तो याद रखना, हर साल श्री हरि के आगमन पर जश्न मनाने के लिए ये महोत्सव का आयोजन होता है, जिसका नाम है चित्तिरई महोत्सव। कहाँ पे? तमिलनाडु में। अच्छा, तमिलनाडु के समुद्री तट को क्या कहते हैं? कोरोमंडल तट, जबकि केरल के तट को कहते हैं मालाबार तट। और यहाँ का क्लासिकल डांस क्या है? भरतनाट्यम है। चलो बताओ, अभी थावे महोत्सव कहाँ मनाया गया? बिहार में। अभी गज उत्सव का आयोजन हुआ था असम के काजीरंगा में। सरहुल फेस्टिवल मनाया गया झारखंड में। अभी सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ हुआ था? केरल में। चलो बताओ, पहला सिलहट सिलचर महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ? असम के बराक घाटी में, भारत और बांग्लादेश के बीच। और घोड़े जात्रा त्योहार कहाँ मनाया गया? नेपाल में। एक फूलों का त्योहार है बथुकम्मा फेस्टिवल, ये होता है तेलंगाना में, जबकि फूल देई त्योहार होता है उत्तराखंड में, ये भी ध्यान ये भी ध्यान रखना। और बुमचू उत्सव कहाँ होता है? सिक्किम में। अभी लक्खी मेले का आयोजन कहाँ हुआ था? राजस्थान के सीकर में। और झींगा मेले का आयोजन ये हुआ था पंजाब में। अगर मैं पूछूं काला घोड़ा कला महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ? मुंबई में। और अभी हमने देखा घोड़े जात्रा त्योहार ये होता है नेपाल में। और सरस मेले का आयोजन अभी जम्मू कश्मीर में हुआ। जम्मू कश्मीर में अभी पहला सिंथन स्नो फेस्टिवल भी मनाया गया। तो ये ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। और सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना अगर अभी तक नहीं करा तो, क्योंकि आप लास्ट में भूल जाते हो मुझे पता है। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो इसे। और चैनल पे पहली बार है तो crack exam चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो और नोटिफिकेशन बेल को और ऑल नोटिफिकेशन को सेट कर लो, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सीधे आपको मिल सके। बाकी क्विज अपलोड कर दी जाती है आपके प्रैक्टिस के लिए, जाओ जाकर के प्रैक्टिस करो। ऑल इंडिया रैंकिंग बनती है वहाँ पे, और देखो आपकी क्या स्थिति है, कैसा परफॉर्मेंस है आपका। आप वीकली क्विज लगाओ, मंथली क्विज लगाओ, टॉपिक वाइज क्विज लगाओ, प्रैक्टिस करना आपके ऊपर है। होता है ना कि जितना चाकू को, जितना नाइफ को अगर जितना अपन शार्प करेंगे, जितनी मेहनत करेंगे, वो उतना तीखा होगा, वो उतना शार्प होगा। और जब चीज़ शार्प होगी तो किसी के ऊपर रखोगे तो वो आराम से कट जाएगी। वैसे ही आपके साथ भी जितनी मेहनत करोगे, जितना घिसोगे अपने आप को, उतनी नॉलेज आपकी शार्प होगी। और जितनी ज़्यादा नॉलेज शार्प होगी, एग्जाम को उतनी आसानी से काट पाओगे। आप करना ना करना तो आपके ऊपर। हम बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी इंटरनेट इन इंडिया रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत में सर्वाधिक इंटरनेट पहुंच किस राज्य में है? तो आंसर होगा गोवा। तो Internet and Mobile Association of India और कांतार के द्वारा प्रकाशित एक नई रिपोर्ट 2022 के अनुसार गोवा में सर्वाधिक इंटरनेट पहुंच है। वहीं बिहार में सबसे कम इंटरनेट पहुंच है। अभी याद है सेफर इंटरनेट डे हमने कब मनाया? फरवरी के दूसरे सप्ताह के दूसरे दिन मनाते हैं, कोई फिक्स डे नहीं होता इसका। और केरल अपनी इंटरनेट सेवा वाला पहला राज्य भी है। उस परियोजना का नाम है K FON, Kerala fibre optic network. तो ये ध्यान रखना। अब हम कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा कि कोल इंडिया के नए चीफ कौन बने? तो आंसर होगा पोलावरापू प्रसाद। फिर आपसे पूछा मेलबर्न क्रिकेट क्लब के नए अध्यक्ष कौन बने? मार्क निकोलस। फिर आपसे पूछा अभी किस राज्य सरकार ने गीता कार्मिकुला बीमा योजना शुरू की? तेलंगाना। अगला प्रश्न पूछा भारत का पहला खुले में शौच मुक्त ओडीएफ प्लस जिला कौन सा बना? वायनाड। फिर अगला प्रश्न है दिल्ली हाईकोर्ट ने किसे भारतीय बास्केटबॉल महासंघ का प्रशासक एडमिनिस्ट्रेटर बनाया? पी कृष्णा भट्ट को। अगला प्रश्न पूछा विश्व अस्थमा दिवस कब होता है? दो मई को। फिर आपसे पूछा कांस फिल्म फेस्टिवल 2023 में मानद पाल्मे डी और पुरस्कार किसे मिला? मिशेल डगलस को। फिर आपसे पूछा उड़ीसा ने भारतीय हॉकी टीम के प्रायोजन यानी कि स्पॉन्सरशिप को कब तक के लिए बढ़ा दिया? दस साल और बढ़ा दिया, यानी कि 2033। फिर आपसे पूछा the future of jobs report दो हज़ार तेईस को किसने जारी किया? World economic forum. और फिर आपसे पूछा हाल ही में जारी फॉर्ब्स की सूची के अनुसार दुनिया के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ी कौन बने? क्रिस्टियानो रोनाल्डो। और एक बार फिर याद दिला रहा हूँ, अभी भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना। Crack exam Application का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल आपसे पूछा कि रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा उत्तराखंड। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।